नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। मुख्य निर्वाचन अधिकारी हिमाचल प्रदेश श्री सी पालरासु ने बताया कि मंडी लोकसभा तथा फतेहपुर, अर्की और जुब्बल कोटखाई विधानसभा क्षेत्रों के उपचुनावों में 50 प्रतिशत मतदान केंद्रों को वेब कास्टिंग के माध्यम से जोड़ा जा रहा है। उपनिर्वाचन के लिए स्थापित कुल दो हज़ार सात सौ छियानवे मतदान केंद्रों में से एक हज़ार तीन सौ तिरासी मतदान केंद्रों में वेबकास्टिंग सुविधा उपलब्ध रहेगी। उन्होंने बताया कि भारत निर्वाचन आयोग द्वारा स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव करवाने तथा मतदाताओं में विश्वास बहाली के दृष्टिगत सभी अति संवेदनशील अथवा संवेदनशील कुल मतदान केंद्रों के 50 प्रतिशत, जिनमें पूरक मतदान केंद्र भी शामिल है, इनमें से जो भी अधिक हो उतने मतदान केंद्रों में वेबकास्टिंग की व्यवस्था करने के निर्देश दिए गए हैं। श्री सी पालरासु ने बताया कि इन निर्देशों की पालना तथा मतदान प्रक्रिया की प्रभावी निगरानी के उद्देश्य से मंडी संसदीय क्षेत्र के सभी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों में स्थापित दो हज़ार तीन सौ पैंसठ मतदान केंद्रों में से एक हज़ार एक सौ अड़सठ मतदान केंद्रों में वेबकास्टिंग की व्यवस्था की गई है। उन्होंने बताया कि फतेहपुर, अर्की व जुब्बल कोटखाई विधानसभा क्षेत्रों के उपनिर्वाचन के लिए स्थापित कुल 431 मतदान केंद्रों में से 215 केंद्रों को वेबकास्टिंग से जोड़ा जाएगा। वेबकास्टिंग के दौरान मतदान की गोपनीयता का भी पूरा ध्यान रखा जाएगा। हिमाचल प्रदेश ने विश्व मानचित्र पर एक उत्कृष्ट पर्यटन गंतव्य के रूप में अपनी अलग पहचान बनाई है। साथ ही यहाँ की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत में विविधता के बावजूद जनमानस में समरसता और सौहार्द विद्यमान है। यहाँ जिला लाहौल एवं स्पीति में स्थित ताबो मठ को पहाड़ों का अजंता माना जाता है, जबकि जिला कांगड़ा में मसरूर मंदिर को पहाड़ों का एलोरा कहा जाता है। यहाँ विभिन्न धर्मों के लोग एकता के साथ जीवन यापन करते हैं। हिमाचल की एक बड़ी आबादी बौद्ध मान्यताओं में आस्था रखती है। बौद्ध धर्म के प्रसार से यहाँ के जनजातीय जिले भी अछूते नहीं हैं। जनजातीय जिला लाहौल स्पीति के शीत मरुस्थल स्पीति का धार्मिक पर्यटन स्थल की बौद्ध मठ देश व विदेश के पर्यटकों की पहली पसंद है। हजारों पर्यटक प्राचीन हिमालयन बौद्ध संस्कृति के दीदार के लिए यहाँ आते हैं। बौद्ध मठ की वास्तुशैली के अलावा गोम्पा में संरक्षित प्राचीन हस्तलिपियों और थंका पेंटिंग की अनुपम कलाकृतियों में पर्यटकों की विशेष रुचि रहती है। की गोम्पा हिमाचल प्रदेश में स्थित बहुत ही ऐतिहासिक स्थानों में से एक है। इस मठ का निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी का माना गया है। यह मठ लगभग एक हजार साल से भी पुराना माना जाता है।
इसमें अभी भी प्राचीन बौद्ध स्क्रॉल और पेंटिंग है। इस मठ में कुछ प्राचीन हस्तलिपियों तथा थंकस का संग्रह करके रखा गया है। इस धार्मिक मठ में बड़ी संख्या में बौद्ध भिक्षु और लामा यहाँ अपनी धार्मिक शिक्षा प्राप्त करने के लिए आते रहते हैं। समुद्र तल से 13,504 फुट की ऊंचाई पर स्थित यह बौद्ध मठ एक शंक्वाकार पहाड़ी पर निर्मित है। स्थानीय लोगों का मानना है कि मठ की स्थापना बौद्ध धर्मगुरु रिंगछेन संगपो द्वारा तेरहवीं शताब्दी में की गई थी। वर्तमान में टीके लोचन टुलकू रिम्पोछे इस बौद्ध मठ में प्रमुख धर्मगुरु हैं। इन्हें लोचा रिगजिन जागपो का उन्नीसवां अवतार माना गया है। यह मठ महायान बौद्ध के गेलुपा संप्रदाय से संबंधित एक धार्मिक बौद्ध मठ है और स्पीति में इस संप्रदाय के धर्मानुयायियों की मठ व रिम्पोछे अवतारी धर्मगुरु से असीम आस्था जुड़ी है। प्रत्येक वर्ष जून के महीने में यहाँ बौद्ध धार्मिक उत्सव छम का आयोजन किया जाता है। उत्सव में डरावना मुखौटा धारण किए लामाओं का सामूहिक छम नृत्य अपने आप में अद्भुत है। इस साल देश विदेश से बड़ी संख्या में धार्मिक पर्यटकों ने छम उत्सव में अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई है। वर्ष 2000 के कालचक्र अभिषेक का आयोजन इस मठ में किया गया था, जिसमें बौद्ध आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा ने विशेष पूजा की थी। स्पीति घाटी का एक अन्य प्रसिद्ध बौद्ध मठ है ढंखर गोम्पा। यह मठ काजा और ताबो के मध्य ढंखर गांव में तीन हजार आठ सौ चौरानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह परिसर 1000 फुट ऊंचे टीले पर बनाया गया है, जो स्पीति और पिन नदियों के संगम को देखता है। ढांग या डांग का अर्थ है चट्टान और कर या खार का अर्थ है किला, इसीलिए ढंखर का अर्थ है एक चट्टान पर किला। बताया जाता है कि एक समय में यह जेल के तौर पर भी इस्तेमाल किया गया था। इसमें तिब्बती बौद्ध के गेलुग स्कूल के 150 लामा रहते हैं। Himachal Bulletin देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh. Visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।